बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। नमस्कार, सुप्रभात। मैं हूँ प्रीति सिंह। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे। अगले आधे घंटे में आपके पास होंगी तमाम अहम खबरें। आइए शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों के साथ। तीन तलाक को अपराध बनाने वाले मुस्लिम महिला विवाह अधिकार संरक्षण विधेयक पर संसद की मुहर। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने बताया ऐतिहासिक उपलब्धि। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, महिलाओं के सशक्तिकरण की दिशा में बहुत बड़ा कदम। कहा, करोड़ों मुस्लिम माताओं बहनों की हुई जीत। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बताया, लोकतंत्र के लिए महान दिन। मुस्लिम महिलाओं ने भी जताई खुशी। राज्यसभा के एजेंडे में मोटर यान संशोधन विधेयक और गैर कानूनी गतिविधियाँ रोकथाम विधेयक शामिल। कैंसर मरीजों के लिए बुनियादी सुविधाएँ और सस्ता इलाज सुनिश्चित किए जाने को लेकर अल्पकालिक चर्चा भी उच्च सदन की कार्यसूची में शामिल। लोकसभा के एजेंडे में अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद संशोधन विधेयक और बाँध सुरक्षा विधेयक समेत तीन बिल शामिल। जम्मू कश्मीर में सीमा पार से घुसपैठ की कोशिश नाकाम। सेना ने बांदीपुरा के गुरेज सेक्टर में तीन आतंकियों को किया ढेर। पाकिस्तान की ओर से सीजफायर उल्लंघन का सुरक्षा बलों ने दिया मुंहतोड़ जवाब। पाकिस्तानी सैन्य चौकी को भारी नुकसान के साथ कई पाकिस्तानी जवानों के हताहत होने की भी खबर। कैफे कॉफी डे के मालिक और संस्थापक विजय सिद्धार्थ का शव बरामद। बेंगलुरु में नेत्रावती नदी के पास मिला शव। सोमवार से लापता थे Vijay Siddharth. Cricketer Prithvi Shaw dope test में फेल। बीसीसीआई ने आठ महीने के लिए लगाई पाबंदी। पृथ्वी शॉ ने कहा, क्रिकेट मेरी जिंदगी, मजबूती से करूँगा वापसी। सबसे पहले बात संसद सत्र की तलाक बिद्दत यानी एक बार में तीन तलाक देने से संबंधित मुस्लिम महिला विवाह अधिकार संरक्षण विधेयक 2019 को संसद की मंजूरी मिल गई है। राज्यसभा में कल बिल पर चर्चा के बाद वोटिंग के दौरान पक्ष में निन्यानवे वोट पड़े, जबकि विपक्ष में चौरासी वोट पड़े। लोकसभा इसे पहले ही पारित कर चुकी है। कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने विधेयक पर चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि कानून के बिना पुलिस पीड़ित महिलाओं की शिकायत सुनने के लिए तैयार नहीं थी। उन्होंने कहा कि अगर इस्लामिक देश भी महिलाओं के लिए बदलाव की कोशिश कर रहे हैं तो लोकतांत्रिक देश होने के नाते हमें क्यों नहीं करना चाहिए। विधेयक में एक साथ तीन तलाक देने को अवैध बताया गया है और इसके लिए तीन साल तक की सजा और जुर्माने का प्रावधान है। ये गैर जमानती अपराध की कैटेगरी में रखा गया है, लेकिन पत्नी की अपील सुनने के बाद मजिस्ट्रेट इसमें जमानत दे सकते हैं।
जब सर मेरे पास फाइल आई चौदह में प्रधानमंत्री जी ने मुझे कानून विभाग दिया था तो मैंने पदाधिकारी आए तो मैं माननीय प्रधानमंत्री के पास गया कि सर ये विषय क्या करना है। उन्होंने बिना छूटते कहा जाओ तीन तलाक की पीड़ित बेटियों के साथ खड़े हो जाओ और सुप्रीम कोर्ट में कसकर जवाब दो, हम कोर्ट के अंदर भी और कोर्ट के बाहर भी खड़े रहेंगे। He filed our replies. Now the judgment has come. And sir, kindly check the record. Someone said I sought to mislead the house. No, I clearly outlined what all the five judges have said. But sir, let me very clearly assert in this house, this house does not need the mandate of the Supreme Court to pass a law. That is the sovereign right of this house, always independent of any judgment. लेकिन सर आज मैं अपने से एक सवाल पूछता हूं सर, और ये सवाल पूछना बहुत जरूरी है सर। और सर मैं विजय गोयल की तरह तो मैंने चांदनी चौक में काम नहीं किया सर, पटना की सब्जी बाकी महिलाएं मुझसे मिलती थी, बाकी देखा है सर। लेकिन इस मामले को टेकअप करने के बाद सर बहुत सी खवातीनें मुझसे मिली हैं सर, और उनकी पीड़ा और दर्द को मैंने समझा है सर। सर मैं दो उदाहरण दूंगा। एक डेलीगेशन मेरे पास आया था सर, नाम देने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा माननीय कानून मंत्री जी, आप जो ये कानून लेके आ रहे हैं तो हमारी ईद भी आज है और हमारा पंद्रह अगस्त भी आज है, ये आपसे हम कहना चाहता हूं।
सदन ने विधेयक पर और विचार विमर्श के लिए इसे संसद की प्रवर समिति को भेजने के विपक्ष के प्रस्ताव को भी नामंजूर कर दिया। तीन तलाक से जुड़े विधेयक को लेकर भी राज्यसभा में विपक्षी एकजुटता नजर नहीं आई। वोटिंग के दौरान कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के पांच पांच सांसदों सहित विपक्ष के करीब 20 सांसद अनुपस्थित रहे। इससे पहले राज्यसभा में सूचना का अधिकार विधेयक को लेकर भी विपक्ष में बिखराव देखने को मिला था। विधेयक पर चर्चा की शुरुआत कांग्रेस की अमी याज्ञिक ने की थी। इसके बाद सभी दलों के सांसदों ने विधेयक पर अपने विचार रखे।
बाकी कंट्रीज में, इस्लामिक कंट्रीज में, तो इस्लामिक कंट्रीज में वो हाथ काटने का कानून भी यहां लाएंगे, गर्दन काटने का कानून भी यहां लाएंगे, कोड़े डालने का कानून भी यहां लाएंगे, बादशाहत भी यहां लाएंगे, आईएसआई भी यहां लाएंगे। ये हमारा मुल्क किसी मुस्लिम मुल्क का मोहताज नहीं है और किसी मुल्क में मुस्लिम के कहने से नहीं चलता।
लम्हों की खता सदियों की सजा बन जाती है। आपने जो उन लम्हों की सजा खता की थी उसकी सजा आपने अभी तक भुगती है।
और आपको आज मौका है कि उस खता को आप करेक्ट करिए, उस जो गलती की है उसको आप करेक्ट करिए, और अगर गलत नहीं, करेक्ट नहीं किया तो फिर आप भुगतिए, हम तो उसमें कुछ कर नहीं सकते।
ये एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है और सिविल कॉन्ट्रैक्ट की ये विशेषता होती है कि उसमें शामिल पक्ष यदि उस कॉन्ट्रैक्ट से सहमत नहीं है तो वो उस कॉन्ट्रैक्ट से बाहर जा सकता है। इतना कानून मेरी समझ में आया है। तो इस सिविल कॉन्ट्रैक्ट को कानून के अंदर ये व्यवस्था है तो इसे अपराधीकरण करना इसका कोई बहुत नेक नियति का काम मुझे लगता नहीं है।
कंक्लूड करें जावेद अली जी।
राज्यसभा से तीन तलाक से जुड़ा विधेयक पारित होने पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ट्वीट करके कहा है कि ये महिला पुरुष समानता के लिए ऐतिहासिक उपलब्धि है। राष्ट्रपति ने कहा कि राज्यसभा में Muslim women protection of rights on marriage bill के पारित होने से तीन तलाक की अन्यायपूर्ण परंपरा के प्रतिबंध पर संसदीय अनुमोदन की प्रक्रिया पूरी हो गई है। ये पूरे देश के लिए संतोष का क्षण है। तीन तलाक बिल को संसद से मंजूरी मिलने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है। उन्होंने कहा कि पूरे देश के लिए आज एक ऐतिहासिक दिन है। आज करोड़ों मुस्लिम माताओं बहनों की जीत हुई है और उन्हें सम्मान से जीने का हक मिला है। सदियों से तीन तलाक की कुप्रथा से पीड़ित मुस्लिम महिलाओं को आज न्याय मिला है। इस ऐतिहासिक मौके पर मैं सभी सांसदों का आभार व्यक्त करता हूं। तीन तलाक बिल का पास होना महिला सशक्तिकरण की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम है। तुष्टिकरण के नाम पर देश की करोड़ों माताओं बहनों को उनके अधिकार से वंचित रखने का पाप किया गया। मुझे इस बात का गर्व है कि मुस्लिम महिलाओं को उनका हक देने का गौरव हमारी सरकार को प्राप्त हुआ है। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि आज का दिन भारतीय लोकतंत्र के लिए महान दिन है। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वादा निभाने के लिए बधाई दी है। वहीं तीन तलाक बिल के पास होने के बाद केंद्रीय मंत्रियों और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए इसे नारी गरिमा की दिशा में गौरवशाली कदम बताया है।
तीन तलाक बिल पारित हो, इसके लिए लंबे समय से हमारी हजारों मुस्लिम बहनें इंतजार कर रही थीं। आज इंतजार की घड़ियां समाप्त हो गई। राज्यसभा ने भी बिल को पारित कर दिया। इस बिल के पारित होने के बाद अब हमारी पीड़ित मुस्लिम बहनों को सम्मान भी मिल सकेगा और उनको न्याय भी मिल सकेगा। इस बिल के पीछे निश्चित रूप से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की दृढ़ इच्छा शक्ति थी।
मोदी सरकार की प्रतिबद्धता मुस्लिम महिलाओं को न्याय दिलवाने की आज फलीभूत हुई है राज्यसभा में। आज लाखों मुस्लिम बहनों को मेरी ओर से बहुत बहुत अभिनंदन है, क्योंकि ये लड़ाई का एक राजनीतिक कॉस्ट माना जाता था, लेकिन मोदी सरकार ने महिला न्याय के और महिला सुरक्षा की दृष्टि से इस कदम को उठाया। एक ऐतिहासिक जीत लोकसभा के चुनाव में प्राप्त करने के बावजूद भी सरकार पहले भी प्रतिबद्ध थी, आज भी वो प्रतिबद्धता सरकार की सदन में दिखाई दी। इसलिए लाखों मुस्लिम बहनों को मेरी ओर से बहुत बधाई और नरेंद्र भाई को आभार।
महिला सशक्तिकरण की दृष्टि से, नारी गरिमा और सम्मान की दृष्टि से तीन तलाक विधेयक का संसद में पारित होना भारत के संसदीय इतिहास का एक गौरवशाली दिन है। हम प्रधानमंत्री मोदी जी का नारी गरिमा के प्रति इस प्रकार का एक महत्वपूर्ण कदम उठाना इसके लिए अभिनंदन करते हैं और मैं विश्वास व्यक्त करता हूँ कि नारी सशक्तिकरण की इस दिशा में इस बहुत बड़े कदम को हम आगे बढ़ाने में सफल होंगे।
संसद से तीन तलाक से जुड़ा विधेयक पारित होने पर मुस्लिम महिलाओं ने भी खुशी जताई है।
नहीं, बहुत अच्छा किया है मोदी सरकार ने और मैं इस बात से सहमत हूँ और इस फैसले को मैं एक्सेप्ट करती हूँ और मुझे अच्छा लगा ये।
तलाक दे देते थे हर छोटी छोटी बात पर, तो ये बिल पास होने से जो है अब उनमें डर रहेगा तो वो ए, मतलब फ्रिक्वेंटली तो नहीं दे सकते वो तलाक।
छोड़ दूँगा, तलाक दे दूँगा, लेकिन अब उस चीज़ से हम लोग बेफिक्र हो गए कि अब ऐसा नहीं होगा और हम अपने और अपने बच्चों के बारे में आगे सोच सकते हैं।
तो तीन तलाक से जुड़ा बिल पास होने के बाद हमने देखा कि मुस्लिम महिलाओं में भी खुशी है और इसके अलावा जो तमाम राजनीतिक प्रतिक्रियाएँ हैं वो भी सामने आई हैं और ट्वीट करके खुद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस पर, इस बिल के पास होने पर खुशी जताई है। कृति मिश्रा हमारी संवाददाता हमारे साथ जुड़ी हैं। कृति, एक तरह से एक ऐतिहासिक उपलब्धि जैसा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भी ट्वीट करके कहा कि ये महिला पुरुष समानता के लिए ऐतिहासिक उपलब्धि है। बार बार सरकार की कोशिश थी कि ये बिल पास हो और इसीलिए इस बार हमने देखा कि जब दूसरा कार्यकाल नरेंद्र मोदी सरकार का शुरू हुआ उसके बाद पहला बिल जो पेश किया गया वो यही था और कल एक ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है संसद ने।
जी हाँ प्रीति, देखिए बिल्कुल ये ऐतिहासिक लम्हा है क्योंकि सरकार लगातार कहते आई है कि जेंडर जेंडर जस्टिस और इक्वालिटी के लिए जो मुस्लिम महिलाएँ हैं, ये जो लॉ है वो बेहद ही इम्पोर्टेंट है। देखिए सरकार का लगातार ये भी कहना था कि तकरीबन 20 इस्लामिक देश ऐसे हैं जहाँ पर ये प्रथा है ही नहीं और सुप्रीम कोर्ट जब 2017 में इसको पहले ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया है तो इसके लिए एक ज़रूरी है कि एक मजबूत लॉ हो देश में। सरकार का ये भी साफ कहना था कि जो तीन साल का जेल टर्म है वो एक बहुत बड़ा निवारक साबित होगा लोगों के लिए, उन आदमियों के लिए जो जो अपनी पत्नियों को ट्रिपल तलाक देते हैं। तो एक बड़ी जीत है सरकार के लिए, जिस तरह से फ्लोर मैनेजमेंट भी हुआ, जिस तरह से ये ऐतिहासिक जीत है। तो सरकार का कहना है कि जेंडर जस्टिस और इक्वालिटी में ये एक बड़ा कदम है और निसंदेह ये बहुत बड़ा ऐतिहासिक लम्हा है भारत के लिए। जी प्रीति।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया कृति आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस तमाम बातचीत के लिए फिलहाल। और उसके बाद अगर आज के एजेंडे की हम बात करें तो विधि विरुद्ध क्रियाकलाप निवारण संशोधन विधेयक 2019 राज्यसभा की कार्यसूची में शामिल है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह विधेयक पर विचार और पारित करने का प्रस्ताव करेंगे। विधेयक में प्रावधान किया गया है कि सरकार उस व्यक्ति को भी आतंकवादी घोषित कर पाएगी जिसका किसी आतंकवादी घटना को अंजाम देने या आतंकवाद को बढ़ावा देने या आतंकवाद से किसी भी तरह से संबंधित हो। अब तक सिर्फ संगठनों को ही इन आधारों पर आतंकवादी संगठन के रूप में घोषित किया जाता है। विधेयक को लोकसभा से मंजूरी मिल चुकी है। वहीं राज्यसभा में आज मोटरयान संशोधन विधेयक पर भी विचार होगा। विधेयक के जरिए मोटरयान कानून 1988 के प्रावधानों को और कड़ा करने का प्रस्ताव किया गया है। विधेयक में ट्रैफिक नियमों को तोड़ने पर ज्यादा जुर्माना, थर्ड पार्टी प्रीमियम को जरूरी बनाना, रोड सेफ्टी पर विशेष ध्यान समेत कई अहम मुद्दों को शामिल किया गया है। विधेयक में हिट एंड रन मामले में मौत के मामले में मुआवजा पच्चीस हजार से बढ़ाकर दो लाख रुपए करने का प्रावधान है। शराब पीकर गाड़ी चलाने पर मौजूदा दो हजार रुपए के बजाय दस हजार रुपए जुर्माने का प्रावधान है। विधेयक को लोकसभा की मंजूरी मिल चुकी है। इसके अलावा कैंसर मरीजों के लिए बुनियादी सुविधाओं और सस्ता इलाज सुनिश्चित किए जाने की जरूरत पर अल्पकालिक चर्चा आज राज्यसभा की कार्यसूची में शामिल है। सभापति एम वेंकैया नायडू ने विशंबर प्रसाद निषाद, चौधरी सुखराम सिंह यादव और चंद्रपाल सिंह यादव की ओर से दिए गए नोटिस को राज्यसभा की प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम 177 के तहत स्वीकार कर लिया। चर्चा के दौरान सभी दलों के सांसद ने अपने विचार और सुझाव सदन में रखेंगे। इसके अलावा स्वच्छ गंगा अभियान पर आधे घंटे की चर्चा भी राज्यसभा के एजेंडे में शामिल है। समाजवादी पार्टी के रेवती रमन सिंह इस बारे में 24 जून 2019 को राज्यसभा में तारांकित सवाल नंबर 19 के उत्तर से उठे मुद्दों पर चर्चा की शुरुआत करेंगे। और बात लोकसभा की करें तो एजेंडे में आज तीन महत्वपूर्ण विधेयक हैं। अंतर्राज्यीय नदी जल विवादों के निपटारे के लिए एकल स्थायी न्यायाधिकरण बनाने का प्रावधान करने वाले अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद संशोधन विधेयक 2019 पर आज लोकसभा में विचार होगा। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत विधेयक पर विचार और पारित करने का प्रस्ताव करेंगे। इसके जरिए अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद कानून 1956 का और संशोधन किया जाएगा।
लोकसभा में आज बाँध सुरक्षा विधेयक 2019 पर भी विचार होगा। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत विधेयक को पारित करने का भी प्रस्ताव करेंगे। इस विधेयक का मकसद नियमित निरीक्षण, आपातकालीन कार्य योजना और व्यापक सुरक्षा समीक्षा सहित बांधों की सुरक्षा से संबंधित सभी मुद्दों का समाधान करना है। विधेयक कुछ कृत्यों के लिए दंडात्मक प्रावधान भी करता है। ये कानून राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक समान बाँध सुरक्षा प्रक्रियाओं को अपनाने में मदद करेगा। ये विधेयक मानव जीवन, पशुओं और संपत्ति की सुरक्षा में भी मदद करेगा। लोकसभा के एजेंडे में सरकारी स्थान अप्राधिकृत अधिभोगियों की बेदखली संशोधन विधेयक 2019 भी है, शामिल है। आवास और शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी विधेयक पर विचार और पारित करने का प्रस्ताव करेंगे। बीजेपी केंद्रीय नेतृत्व ने कल जम्मू कश्मीर के नेताओं के साथ बैठक की। ये बैठक ऐसे समय में हुई है जब जम्मू कश्मीर में अमरनाथ यात्रा चल रही है। बैठक में बीजेपी के कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा के अलावा केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह, बीजेपी महासचिव राम माधव, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र रैना और राज्य के कई अन्य वरिष्ठ नेता शामिल हुए। बैठक के बाद मीडिया मीडिया से बातचीत करते हुए जम्मू कश्मीर बीजेपी अध्यक्ष रविंद्र रैना ने कहा है कि बैठक में राज्य की राजनीतिक स्थिति, राज्य में सदस्यता अभियान, सुरक्षा संबंधी मुद्दों, अमरनाथ यात्रा, जम्मू कश्मीर में विकास कार्यों, राज्य में विधानसभा चुनाव पर चर्चा की गई है।
भारतीय जनता पार्टी जम्मू कश्मीर के कोर ग्रुप के सदस्यों की दिल्ली में हमारे माननीय राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष श्री जगत प्रकाश नड्डा जी और वरिष्ठ हमारे नेताओं के साथ यहाँ बैठक हुई, जिसमें जम्मू कश्मीर के राजनीतिक हालात के साथ साथ जो संगठनात्मक कार्य हैं, जम्मू कश्मीर में जो सदस्यता अभियान है, सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज हैं, श्री अमरनाथ जी की जो यात्रा है और जो जम्मू कश्मीर के अंदर विकास कार्यों को पर चर्चा हुई और साथ ही साथ आने वाले दिनों में जम्मू कश्मीर के अंदर जो विधानसभा के चुनावों को लेकर चर्चा हुई।
कैफ़े कॉफ़ी डे के मालिक विजय सिद्धार्थ का शव बरामद कर लिया गया है। नेत्रावती नदी में उनका शव मिला। विजय सिद्धार्थ सोमवार से लापता थे। मंगलवार को एक चश्मदीद ने बताया कि उनके, उसने एक शख्स को नेत्रावती नदी के पुल से छलांग लगाते हुए देखा था। सिद्धार्थ की तलाश के लिए पुलिसकर्मी, तटरक्षक बल, गोताखोर और मछुआरों समेत करीब 200 लोग लगाए गए थे। इससे पहले सिद्धार्थ के कार चालक ने बेंगलुरु में पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज कराया कि उनके मालिक पुल से लापता हो गए थे, जहाँ वो कार से उतरे थे और कुछ देर टहलना चाहते थे।
Uh, At around 6:30 in the morning, uh, we found uh, a body near uh, Hoige Bazaar, Mangalore. Immediately on getting to know the information, we went there and we also contacted the family members. Now, as I already told you, we have informed the family members. Uh, now, uh, since uh, case has already been registered uh, with regard to this, uh, further uh, the procedure uh, as per the law, what has to be done, uh, we will uh, continue with that.
खबर त्रिपुरा से, जहाँ त्रिस्तरीय ग्राम पंचायतों के चुनाव के लिए मतगणना जारी है। यहाँ कुल 6,646 सीटों में से केवल नौ सौ चौरानवे सीटों पर ही वोटों की गिनती जारी है। मतदान सुचारू और शांतिपूर्वक रूप से संपन्न कराने के लिए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। बीजेपी ने ग्राम पंचायत की पचासी प्रतिशत सीटों पर बिना लड़े ही जीत हासिल की। उस, इसकी वजह यह है कि विपक्षी दल सीपीएम, कांग्रेस और आईपीएफटी महज 18 प्रतिशत सीटों पर ही अपने उम्मीदवार उतार सकी। राज्य में 27 जुलाई को पंचायत चुनाव के लिए वोटिंग हुई थी। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की आज देशव्यापी हड़ताल से मरीजों को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इसके तहत देश भर के तीन लाख से ज्यादा डॉक्टर अस्पतालों की ओपीडी में सेवाएँ नहीं देंगे। आईएमए के मुताबिक हड़ताल के दौरान केवल गैर जरूरी मेडिकल सेवाओं को अटेंड नहीं किया जाएगा, जबकि हर तरह की इमरजेंसी सेवाएँ जारी रहेंगी। आईएमए से मिली जानकारी के मुताबिक विरोध के मद्देनजर डॉक्टर ओपीडी में सेवाएँ नहीं देंगे। एसोसिएशन का ये विरोध नेशनल मेडिकल काउंसिल बिल को लेकर है। बात मौसम की करते हैं। मौसम विभाग ने ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और तेलंगाना में अगले तीन से चार दिनों तक भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। छत्तीसगढ़ में मूसलाधार बारिश से कई जिलों में जनजीवन अस्त व्यस्त है। नदियों का जलस्तर बढ़ने से दक्षिणी छत्तीसगढ़ के अनेक भागों में बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई है। छत्तीसगढ़ के दक्षिण इलाके यानी बस्तर संभाग में भारी बारिश से लगभग सभी नदी नाले उफान पर हैं। ओडिशा हाथीगोड़ा बाँध से पानी छोड़े जाने के बाद इंद्रावती नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। सुकमा जिले में शबरी नदी भी खतरे के निशान को पार कर गई है। इसके कारण छत्तीसगढ़ को तेलंगाना को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग दो पर आवागमन बाधित है। बाढ़ में फंसे लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाने के लिए बस्तर के कई इलाकों में सीआरपीएफ ने भी बचाव अभियान चलाया हुआ है। वहीं गुजरात में सौराष्ट्र और दक्षिण गुजरात के ज्यादातर हिस्सों में भारी बारिश से जनजीवन प्रभावित है। गुजरात के वलसाड़ और डांग जिले में और राजकोट जिले में भारी बारिश रिकॉर्ड की गई है। राज्य के बारह तहसील में रिकॉर्ड की गई है और सौराष्ट्र में अधिकतर बाँध, जलाशय और तालाबों में जल स्तर में बढ़ोतरी हुई है। राज्य के कुछ क्षेत्रों में भारी से बहुत भारी बारिश की चेतावनी है। वहीं महाराष्ट्र में भी कुछ दिनों से मूसलाधार बारिश के कारण राज्य के विभिन्न भागों में स्थिति गंभीर है। गढ़चिरौली जिले के कई गांवों का शहरों से संपर्क टूट गया है।
जिले के भामरागढ़ से सटे पर्लकोटा, इटापल्ली की बांडे नदी और अहेरी तहसील के दर्जनों नालों में बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। भामरागढ़ आलापल्ली महामार्ग का यातायात ठप है। उत्तरी और पश्चिमी महाराष्ट्र के पाँच बांधों से सोमवार और मंगलवार को पानी छोड़ा गया। नासिक जिले के गंगापुर और जलगांव के हतनूर बाँध के सभी दरवाजे खोल दिए गए हैं ताकि अतिरिक्त पानी तापी और गोदावरी नदियों में पहुँचे। वहीं बिहार में बाढ़ का कहर जारी है। बिहार के तेरह जिलों में आई बाढ़ से अब तक 130 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 88 लाख आबादी प्रभावित है। बिहार के बाढ़ प्रभावित जिलों में राहत शिविर चलाए जा रहे हैं। भोजन की व्यवस्था के लिए 442 सामुदायिक रसोई चलाई जा रही है। बाढ़ प्रभावित इलाकों में राहत और बचाव कार्य के लिए एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की कुल 27 टीमें और आठ सौ छिहत्तर मानव बल लगाया गया है। 133 मोटर बोट का भी इस्तेमाल हो रहा है। असम में सभी प्रमुख नदियों में जलस्तर अब घटने लगा है। 24 घंटों में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। बाढ़ की चपेट में आने से छियासी लोगों की असम में मौत हो चुकी है। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने कहा है कि तेरह जिलों के आठ गाँव बाढ़ से पीड़ित हैं। धेमाजी, दरांग, बारपेटा, नलबाड़ी, चिरांग, गोलपाड़ा, कामरूप, मोरीगांव, नगांव, गोलाघाट, जोरहाट और कछार जिले बाढ़ से प्रभावित हैं। जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। सेना ने सीमा पार से घुसपैठ की कोशिश को नाकाम कर दिया है। फायरिंग की आड़ में आतंकियों के एक समूह ने घुसपैठ करने की कोशिश की, जिसे वहाँ तैनात सतर्क जवानों ने नाकाम कर दिया। इस दौरान हुई भीषण मुठभेड़ के दौरान तीन आतंकवादियों को मार गिराया गया। उत्तरी कश्मीर के बांदीपोरा जिले की गुरेज सेक्टर के बख्तूर इलाके में स्थित सेना की पंथ पोस्ट पर भी पाकिस्तानी सेना की ओर से फायरिंग की गई। जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तानी चौकियों और सैनिकों को भारी नुकसान हुआ है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद तीन अफ्रीकी देशों के दूसरे चरण में जाम्बिया पहुँच चुके हैं। जाम्बिया के राष्ट्रपति अदामा बैरो ने एयरपोर्ट पर उनकी अगुवानी की। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जाम्बिया के राष्ट्रपति के साथ द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जाम्बिया की संसद को भी संबोधित करेंगे। साथ ही उनका भारतीय समुदाय के लोगों से भी मिलने का कार्यक्रम है। जाम्बिया के बाद राष्ट्रपति का गुआना जाने का कार्यक्रम है। स्वामी विवेकानंद और उनके विचारों की आवश्यकता को बताने वाली पुस्तक एसेंशियल विवेकानंद का मंगलवार को दिल्ली के डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में विमोचन किया गया। देखिए खास रिपोर्ट।
दिल्ली के डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सह सरकार्यवाह सुरेश सोनी ने एसेंशियल विवेकानंद नामक पुस्तक का विमोचन किया, जिसको भारतीय शिक्षण मंडल के राष्ट्रीय सह संगठन मंत्री मुकुल कानितकर और बीजेपी युवा मोर्चा के राष्ट्रीय सचिव अनूप कैपल्य ने संयुक्त रूप से लिखा है।
हिस्ट्री, लिंग्विस्टिक, साइंस, हर चीज का उनको अनुभव था, सब कुछ उन्होंने देखा था।
आरएसएस के सह सरकार्यवाह सुरेश सोनी ने कहा कि विवेकानंद के विचारों पर लिखी गई ये किताब समाज में ज्ञान का उजाला फैलाने का काम करेगी।
लेकिन वो देखने के बाद भी अपनी स्वामी जी ये कंडेंस्ड इंडिया थे। इंडिया उनके हृदय में धड़कता था, इंडिया उनकी नाड़ी के स्पंदन में था, भारत उनके रक्त और मज्जा के अंदर था, भारत उनका दिन का स्वप्न था, भारत उनकी दुखांत रात्रि थी। भारत का अध्यात्म, भारत की प्योरिटी, भारत की पावर, भारत का विजडम, भारत की डिविनिटी, सब कुछ उनके अंदर व्यक्त थी।
सुभाष चंद्र बोस उसके बा, उनके बारे में बोलते समय लिखते हैं कि यदि स्वामी विवेकानंद को आप सोते सोते पढ़ोगे तो उठ करके बैठ जाओगे, पता ही नहीं चलेगा। यदि आप बैठ करके पढ़ रहे हो तो खड़े हो जाओगे, पता ही नहीं चलेगा कि कब खड़े हो गए। और खड़े होकर के पढ़ रहे हो तो कर्म में रत हो जाओगे, चलने लग जाओगे। यह उस अग्नि बाण जैसे शब्दों की ताकत है स्वामी विवेकानंद की।
कार्यक्रम में बीजेपी सांसद और दिल्ली बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के सदस्य सचिव सच्चिदानंद जोशी भी मौजूद रहे।
कि वे हमारे आज के मुख्य अतिथि श्री सुरेश सोनी।
स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि कोई उनके पास एक आया, बोला कि मुझे संन्यासी बनना है, तो उन्होंने कहा कि तू थोड़ा सा दुबला पतला बहुत थे वो जो आए थे। उन्होंने कहा कि ऐसा करो, आप जाके पहले फुटबॉल खेलो। फिर उन्होंने, मैंने कहा कि अच्छा ये कहाँ मिलेगा? बोले मिलेगा क्या? और वो बोले कि एक पुस्तक है जिसको अभी आने वाली है, बाजार में आ चुकी है। तो मैं गया, ढूंढ डाल के लाया और उसमें से वही लाइन मैंने कोट किया और मैं उस दिन की उस चर्चा का मैं हीरो बन गया।
पुस्तक के सहलेखक अनूप कैपल्य ने बताया कि इस किताब को तीन हिस्सों में लिखा गया है, जिसमें पाठकों को स्वामी विवेकानंद की जीवनी से लेकर उनके विचारों और दुनिया भर के विद्वानों द्वारा लिखे गए स्वामी विवेकानंद के विचारों को भी प्रस्तुत किया गया है।
यूज किया है, ऐसे ही रखना है, इसलिए हमने एकदम ओरिजिनल तरीके से
उन्होंने कहा कि ये पुस्तक समाज में स्वामी विवेकानंद के विचारों को फैलाकर युवाओं को सही मार्ग पर लाने वाली सिद्ध होगी। भरत सिंह दिवाकर, Rajya Sabha TV.
खेल की दुनिया से अहम खबर है, युवा बल्लेबाज पृथ्वी शॉ को डोपिंग नियमों का उल्लंघन करने के कारण आठ महीने के लिए निलंबित कर दिया गया है। बीसीसीआई ने एक बयान जारी करके इस बात की जानकारी दी। शॉ को प्रतिबंधित पदार्थ के सेवन के कारण डोपिंग का दोषी माना गया है। ये पदार्थ आमतौर पर खांसी की दवाई में पाया जाता है। शॉ ने 22 फरवरी 2019 को सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के दौरान अपना सैंपल दिया था, जिसमें प्रतिबंधित पदार्थ के अंश पाए गए थे। पृथ्वी शॉ ने कहा कि क्रिकेट मेरा जीवन है और भारत और मुंबई के लिए खेलने से बड़ी चीज़ कुछ और नहीं है। मैं जल्द ही और मजबूती से वापसी करूंगा। और इसी के साथ फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में इतना ही। ब्रेक के बाद आप देख सकते हैं ब्रेकफास्ट न्यूज़। नमस्कार।